Hi everyone, Chennai versus Rajasthan के बीच ipl का मैच नंबर सत्रह है और इस मैच में ग्रैंड लीग की टीम बनाना चाहते हो तो ये मैच आपको ग्रैंड लीग के लिए परफेक्ट हो सकता है, इसीलिए कि अभी तक जो ipl के मैच चल रहे हैं जिसमें 200 प्लस रन बन रहे हैं, लेकिन ये मैच आपको लो स्कोर मैच देखने को मिल सकता है। चिदम्बरम क्रिकेट ग्राउंड चेन्नई में मैच होने वाला है, यहाँ पे लो स्कोर मैच होते हैं और यही रीज़न है कि दोनों टीम में जो बैटिंग अटैकिंग है 90 परसेंट तक लोग बैट्समैन के फेवर में जाएंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। लेकिन इस मैच में आपको ऑलराउंडर सेक्शन से, बॉलिंग सेक्शन से कैप्टन वाइस कैप्टन देखने को मिल सकता है। और यही रीज़न है कि अगर आप वेन्यू परफॉर्मेंस अच्छे तरीके से नहीं समझोगे, आपको अपने टीम में स्पिनर और पेसर को लेना है, कितने बैट्समैन को लेना है, सारा कंडीशन समझना होगा, क्योंकि ये यहाँ पे ज़्यादातर बॉलिंग को सपोर्ट मिलता है, तो इसलिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। वीडियो को लगातार देख लेना बिना स्किप किए, और जो लोग चैनल पे नए आए हैं चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, जहां आपको ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम मिलती है telegram पे, वहां भी ज्वाइन हो जाना। टीम बनाने से पहले वेन्यू परफॉर्मेंस देख लेते हैं। चेन्नई में मैच होने वाला है, यहाँ पे एवरेज स्कोर 150 का रहता है। वैसे देखा जाए ipl का मैच 2022 में एक भी मैच नहीं हुए हैं, तो उतना ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है ipl मैच के। इंटरनेशनल के कुछ मैच हुए हैं, वैसे ज़्यादा इंटरनेशनल के भी मैच नहीं हुए हैं। तो देखा जाए इस टूर्नामेंट में एक मैच चेन्नई मैच खेले हैं, तो वो रिकॉर्ड में दिखा दूंगा। उससे पहले बता दूं कि लास्ट के अगर पाँच मैच की बात की जाए तो यहाँ पे पेसर को 30 विकेट मिले हैं, तो 26 विकेट स्पिनर को भी मिले हैं। तो थोड़ा सा ही डिफरेंट है स्पिनर को, जबकि लोग स्पिनर को इग्नोर कर देते हैं। इस मैच में बने रहेंगे स्पिनर और स्पिनर को अपने टीम में रखना है, और किस तरह के स्पिनर को रखना है वो मैं बता दूंगा। उससे पहले बता दूं कि टॉस उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं डालता है, क्योंकि एवरेज एक स्कोर 150 का रहता है। सामने वाली टीम चेस करती है उसका भी विकेट गिर जाते हैं, तो इसीलिए दोनों तरफ से बॉलिंग बॉलर को पिक करना ज़रूरी होगा। आप देख सकते हो जो टीम बॉलिंग सब टॉस जीत कर बॉलिंग लेते हैं पैंसठ परसेंट विन करने का चांस रहता है, थोड़ा सा आसानी होता है चेस करना। हेड टू हेड की बात की जाए तो टोटल वैसे इन दोनों के बीच
छब्बीस मैच।
ने पंद्रह मैच को विन किए हैं और राजस्थान ग्यारह मैच को विन किए हैं। जबकि लास्ट के अगर नौ मैच की बात करें तो पाँच चार मैच चेन्नई जीते हैं और पाँच मैच राजस्थान जीते हैं। तो लास्ट के अपेक्षा राजस्थान थोड़ा स्ट्रॉन्ग है, पहले चेन्नई स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन इस बार काफ़ी रिदम में देख रहे हैं राजस्थान, तो इसीलिए थोड़ा सा राजस्थान फेवरेट हो जाता है। लेकिन इनके इन दोनों के बीच कुछ हेड टू हेड के रिकॉर्ड है। अब देख सकते हो ये 2022 का रिकॉर्ड है, जिसमें चेन्नई पहले बैटिंग करके डेढ़ सौ रन मारे थे, जबकि राजस्थान चेस करने में 19 ओवर चार बॉल में चेस कर किए थे डेढ़ सौ रन, जबकि दोनों टीम का पाँच छः और पाँच विकेट गिरा था। उससे पहले का अगर देखोगे तो यहाँ पे भी राजस्थान 190 का टारगेट दिए, एक सौ नवासी रन मारे थे, राजस्थान चेस कर लिए थे 190। यहाँ पे चार और तीन विकेट का डिफरेंट था। जबकि सेकेंड मैच देखोगे इसमें 188 का टारगेट दिए थे चेन्नई, सामने वाले राजस्थान 143 पे 9 विकेट गवा दिए थे। उससे पहले देखोगे कि सामने वाले चेन्नई 125 पे 5 विकेट मारे थे, यहाँ पे चेन्नई भी 126 रन मारे थे 18 ओवर में। तो ज़्यादा डिफरेंट नहीं रहता है, आप कितना भी मैच देख लो। उसके बाद देखोगे राजस्थान 216 का टारगेट दिए थे, चेन्नई भी 200 रन मार दिए थे। और ये मैच शारजा में हुआ था, तो इसलिए शारजा में बैटिंग अटैकिंग होती है, वहाँ पे बैट्समैन को ज़्यादा सूट करता है। और विकेट देखोगे तो छः और सात अगर ऑल तो यहाँ पे जनरली देखोगे कि दोनों टीम का विकेट ठीक ठाक गिर जाता है, छः सात पाँच तीन नौ नौ इस तरह से विकेट गिरता है, मतलब कि दोनों तरफ से विकेट भी गिरते हैं और रन भी बनते हैं। तो कॉम्बिनेशन काफ़ी तगड़ा बनाना पड़ेगा, तो इसके लिए हम लोग तभी डिसीजन ले पाएंगे जब लास्ट के पाँच मैच देखेंगे, क्योंकि प्लेयर का रिसेंट फॉर्म भी देखना ज़रूरी होता है, जिससे हम लोग एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आखिर किस प्लेयर को पिक करनी चाहिए। चेन्नई के अगर लास्ट के पांच मैच की बात की जाए तो इस साल लगातार दोनों मैच को विन करके आ रहे हैं और पिछले साल लगातार लॉस करते आ रहे थे। आप देख सकते हो इसमें इस साल के रिकॉर्ड मुंबई को हरा कर आ रहे हैं, एक सौ उनसठ चेस किए थे सिर्फ तीन विकेट पर, जबकि ये वाले मैच काफ़ी हाई स्कोर मैच हुआ था और ये इसी ग्राउंड पे हुआ था, जबकि ये ग्राउंड स्पिन बॉलिंग फ्रेंडली है, यहाँ पे ज़्यादा रन नहीं बनते हैं। इसके रीज़न है रन बनने के, क्योंकि ये फ्रेश पिच थे, काफ़ी दिनों से मैच नहीं हो रहा था और आपको भी मालूम है कि फ्रेश पिच में रन ज़्यादा बन जाते हैं। इस मैच में भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि खासकर राजस्थान अगर बैटिंग करते हैं 180 तक मान सकते हो, लेकिन इस मैच में बड़ा स्कोर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। इस मैच में लो स्कोर ही मैच होंगे, क्योंकि लोगों का कन्फ्यूज़न होता है, ग्राउंड होते हैं, ग्राउंड में कई सारे पिच होते हैं। और मालूम है, मैं पहले भी बताया हूँ ग्रैंड लीग के टिप्स में कि कोई ग्राउंड को बॉलिंग सपोर्ट बनाया जाता है और किसी को बैटिंग सपोर्ट और किसी को बैलेंस बनाता है। तो ये खासकर जो मैच होंगे दोनों टीम बराबरी का है, तो बैलेंस में मैच होगा। तो वैसे मैं फाइनल पिच रिपोर्ट telegram पे बता दूंगा, तो ज्वाइन हो जाना। उससे पहले देखोगे यहाँ पे लॉस कर गए थे गुजरात से, जो कि ये पहला ही मैच था और ये मैच को लॉस कर गए थे। तो इस साल तीन मैच खेले हैं, दो विन किए हैं और एक ही लॉस किए हैं। उससे पहले अगर 2022 की बात करें तो 2022 में राजस्थान से लॉस कर गए थे, यही इसी टीम से जो कि मुंबई में मैच हुआ था। टारगेट 150 का ही दिए थे, ये भी लास्ट ओवर में मैच विन किए थे। उस तो इस साल का देख सकते हो, ये जो मैच विन किए हैं तीन विकेट इनका गिरा है और सामने वाले का आठ विकेट गिरा दिए, जबकि सेकेंड मैच में सात विकेट इनका गिरा था, सामने वाले टीम का भी सात विकेट गिरा दिए थे और इसमें अच्छा खासा रन भी बन गया था। उससे पहले गुजरात से हुआ था, इस मैच को लॉस कर गए थे, इस मैच में भी सात विकेट गिरा था, सामने वाली टीम का पाँच विकेट गिरा दिए थे और एक सौ अठहत्तर रन भी बना था। तो यहाँ पे जो जिस तरह से ग्राउंड सपोर्ट करता है तो यहाँ पे आपको तीन बॉलर इसके टीम से रखने होंगे। आगे राजस्थान भी इस साल तीन मैच खेल चुके हैं, जबकि लास्ट पाँच मैच की बात करें तो तीन विन किए हैं और दो लॉस किए हैं। इस साल भी तीन में दो विन किए हैं, एक लॉस किए हैं। लास्ट वाला मैच दिल्ली को हरा कर आ रहे हैं, एक सौ निन्यानवे रन मारे थे, सामने वाली टीम को ऑल आउट कर दिए थे। उससे पहले पंजाब से मैच हुआ था, इस मैच को लॉस कर गए थे, एक सौ बिरानवे का टारगेट दिए थे, पंजाब की टीम मार दिए थे रन। उससे पहले हैदराबाद को हरा कर आ रहे हैं और यहाँ पे 203 का टारगेट पाँच विकेट पे हुआ था। तो उससे पहले अगर 2022 की बात 2022 का देखा जाए तो यहाँ पे राजस्थान गुजरात से मैच हुआ था, गुजरात की टीम हरा दिए थे इस टीम को। उससे पहले रॉयल चैलेंज बेंगलोर को हरा दिए थे, ये 2022 की है। अगर इनका विकेट देखा जाए इसमें तो यहाँ पे देख सकते हो कि तीन विकेट और सामने वाले का आठ विकेट, उसके बाद इनका नौ विकेट और गुजरात की तीन विकेट। उससे पहले अगर इन ती, इस साल के तीनों मैच का देखोगे तो यहाँ पे पाँच विकेट इनका गिरा था, जिसमें ये मैच विन किए थे, सामने वाले का आठ विकेट गिरा दिए थे। फिर सेकेंड मैच में देखोगे इनका सात विकेट गिरा था, सामने वाले का चार विकेट गिरा दिए थे। इसमें भी चार विकेट इनका गिरा था और सामने वाले का नौ विकेट गिरा दिए थे। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि चेन्नई का सात विकेट गिर जाएंगे, तो फिर इनकी तरफ से आप कॉमन दो बॉलर और ऑलराउंडर एक रख सकते हो जो बॉलिंग ऑलराउंडर होगा। तो चलो चलते हैं प्लेयर पे, जहां पे टीम बनाएंगे dream11. तो जब आपके पास इतना नॉलेज हो जाता है तो बल्लेबाजी एप्लीकेशन पे खेलो। बल्लेबाजी एप्लीकेशन में यस और नो करके आसानी से पैसा कमा सकते हो। यहाँ पे प्रेडिक्टर का ऑप्शन होता है, तरह तरह के क्वेश्चन होते हैं और जो मैच खेलते हो उसी मैच से रिलेटेड क्वेश्चन होती है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो दिया है कि Chennai will win the match against Rajasthan. आपको लगता है कि चेन्नई फिर से इस मैच को विन कर जाएंगे तो यस कर दो, मेरे हिसाब से नो कर दो। मैं मैं कहता हूँ ये मैच राजस्थान विन करने वाले हैं, तो मैं नो कर दूंगा और इस पैसे को अगर विन कर जाते हैं राजस्थान तो मेरा पैसा अमाउंट डबल हो जाएगा। उसी तरह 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 के क्वेश्चन होते हैं, आप आगे भी देख सकते हो। The team batting first will score 184 more run 20 over. तो यहाँ पे आपको मालूम है कि राजस्थान और चेन्नई के बीच जो टीम पहले बैटिंग करेगा एक सौ चौरासी रन बना पाएगा। अगर आपको लगता है बन जाएंगे तो आपको लगता है कि हाँ बन जाएंगे तो आप यस कर दो, अगर लगता है कि नहीं बनेंगे तो ना कर दो। वैसे मेरे हिसाब से देखा जाए तो ना कर दो, क्योंकि ये बॉलिंग फ्रेंडली पिच है। यहाँ पे 160 तक आप मान सकते हो, लेकिन एक सौ चौरासी है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होती है।
और क्लासिकल में जाते हो तो आपको ग्रैंड लीग स्मॉल लीग मिलते हैं, साथ में बोनस यूज करने का मौका मिलता है। जैसे ही साइन अप करोगे आपको सौ रुपये मिल जाएंगे बोनस, और आप जब भी डिपॉजिट करोगे आपको बोनस मिलेंगे और बोनस हर एक कॉन्टेस्ट में यूज करने का मौका मिलता है। आप छोटे से छोटे ग्रैंड लीग एक रुपये दो रुपये से खेल सकते हो और एक दस हज़ार बीस हज़ार का अमाउंट विन कर सकते हो। और बेहतर आप बैटिंग सेक्शन से प्लेयर पिक कर लेते हो तो आप बैटिंग सेक्शन से पाँच प्लेयर का टीम बना सकते हो, बॉलिंग सेक्शन से पाँच प्लेयर का टीम बना सकते हो। वही अगर आपका टीम फर्स्ट इनिंग में सही नहीं बनता है तो आप सेकेंड इनिंग में भी टीम बनाकर पैसा विन कर सकते हो। तो बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन है और ख़ासकर ये स्मॉल लीग के लिए काफ़ी बेहतरीन एप्लीकेशन है। यहाँ पे कमीशन कम होते हैं और आसानी से विन हो जाते हैं। क्यों जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन हो जाओ। लक्की स्टार आप यूज कर लेना रेफरल कोड, जिससे आप सौ रुपये पा जाओगे। तो अब आ गया हूँ डायरेक्ट टीम पे। संजू सैमसंग है, बटलर है और एम एस धोनी है और आपको कॉनवे दिखेंगे। चार ऑप्शन है विकेट कीपर में और लोग ज़्यादातर तीन ऑप्शन के साथ जाएंगे, कॉनवे और संजू सैमसंग, बटलर। लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन है। वैसे अश्विन ज़्यादातर बटलर को आउट करते हैं, लेकिन इस मैच में दीपक चहर हैं। दीपक चहर अगर स्टार्टिंग में इनका बॉल टर्न लेता है तो इनको लेकर चले जाएंगे और यहाँ पे आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट पिक हो जाएंगे। बटलर को अगर आप मेगा ग्रैंड लीग जैसे dream11 पे ट्राई करते हो तो बटलर को ड्रॉप करके दीपक चहर को अपने टीम में ले सकते हो। वैसे दो मैच खेले हैं दीपक चहर, दोनों मैच में फ्लॉप गए हैं, इनको विकेट नहीं मिला है। जबकि बटलर इस टूर्नामेंट में भी गजब का परफॉर्म कर रहे हैं। देख सकते हो तीन मैच खेले हैं और तीनों मैच में 50 प्लस स्कोर मतलब पॉइंट दिए हैं। वही संजू सैमसंग है, संजू सैमसंग भी तीनों मैच में अच्छा परफॉर्म किए हैं। तो स्मॉल लीग में आपको दोनों या तीनों सेफ ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि कॉनवे भी अपनी टीम की तरफ से ओपनिंग करते हैं, इनको भी ड्रॉप करना स्मॉल लीग में खतरे से खाली नहीं होता है। अब तीनों के साथ जा सकते हो। वैसे dream11 पे खेल तो फिलहाल मेरी स्मॉल लीग की टीम देख सकते हो, बटलर को रखा हूँ, संजू सैमसंग है। चेन्नई चेस करते हैं तो कॉनवे को भी मैं लेने वाला हूँ। उस कंडीशन में बटलर को कैप्टन वाइस कैप्टन से हटा दूंगा। गायकवाड़ है और रहाणे हैं। जायसवाल को भी मैं इस मैच से सोचता हूँ कि ड्रॉप कर दूँ, इसकी जगह पे मैं फाइनल में प्लेयर बता दूंगा। फिलहाल सेफ ऑप्शन है और ये सेफ प्लेयर है। युजवेंद्र चहल है, ट्रेंट बोल्ट है और देश पांडे है, मगला है। तो ये मेरी इनिशियल स्मॉल लीग की टीम है, जिससे आप टीम ज्वाइन कर सकते हो स्मॉल लीग की। ग्रैंड लीग की बात की जाए तो संजू सैमसंग को विकेट कीपर में रखा हूं और कॉनवे बटलर को दोनों को ड्रॉप कर दिया हूं। इसकी वजह है कि बोल्ट को ड्रॉप किया हूं कॉनवे को लेकर और दीपक चहर को रखा हूं तो बटलर को ड्रॉप कर दिया हूं। जायसवाल को ड्रॉप करके हेटमायर को ले लिया हूं। तो काफ़ी रिस्की टीम है। गायकवाड़ है, ये मैच आप देख सकते हो, चेन्नई के फेवर में टीम बना रहा हूँ। तो इस मैच में मोइन अली को कैप्टन बनाया हूं और आप चाहे संदीप शर्मा को वाइस कैप्टन बनाकर जा सकते हैं। तो अगर संदीप शर्मा को वाइस कैप्टन बनाते हैं तो फिर आपको ऑलराउंडर सेक्शन में किसी एक को चेंज करने होंगे या तो सेट।
अगर सेटनर को ड्रॉप करना चाहें तो आप यहाँ पे पड्डिकल को ले सकते हैं। पिछले बार देख सकते हो कि पिछली साल गजब का परफॉर्म कर रहे थे, इस साल दो मैच खेले हैं, छः पॉइंट और छब्बीस पॉइंट दिए हैं, तो कुछ खास नहीं किए हैं, लेकिन अच्छे प्लेयर हैं और बड़े स्कोर भी खड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख भी सकते हो कि सेवेंटी सेवन, वन सेवेंटी सिक्स इस तरह से ये पॉइंट दिए हैं। तो ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन हो जाते हैं और ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे सेटनर के साथ ही जा रहा हूँ। तो फिलहाल ये मेरी इनिशियल टीम है जिसमें मैं वाइस कैप्टन संदीप शर्मा को ले रहा हूँ। फिर भी मैं एक प्लेयर को ड्रॉप करूँगा, लेकिन ये टॉस पे डिपेंड होगा। तो फाइनल टीम telegram ज्वाइन कर लेना, चैनल सब्सक्राइब करके, जहां आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। Okay, thank you.